गुड मार्निंग स्टूडेंट आज का आपका EBS का चप्टर नंबर सैवन है एनिमल किंग्डम ही के हम स्टार्ट करते हैं नेहा वेंट टु दा जू विधर पेरेंट्स नेहा अपने पेरेंट्स के साथ कहां जाती है जू में यानकी चुडियागर में तो वहां पे जाके वो बहुत अलग-अलग तरह के एनिमल देखती है और अपने पापा से पूछती है पापा जो हाथी है, टाइगर है, चीता है, जेबरा है ये किस तरह के जानवर है हर फादर रिप्लाइज उसके पापा ने उतर दिया, जवाब दिया तो उन्होंने क्या बताया, दुबारा कहा कि इन में से जो कुछ एनिमल्स है, वो जंगल में रहते है कुछ एनिमल्स ऐसे हैं, जो दार्ती पे रहते हैं, हमारे चारो तरफ रहते अगें शी आस्क्ट, उसमें अब जो नेहा ने दुबारा पूचा अपने पापा से वेर ड़स दे क्रोकोडाइल लिए, जो क्रोकोडाइल है, मगर मच है, वो कहा रहता है जो क्रोकोडाइल है, वो पानी में भी रह सकता है, और धर्ती पे भी रह सकता है डिफरेंट अनिमल्स लिए डिफरेंट प्लेसे, डिफरेंट अनिमल्स होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट जगह पे रहेंगे Let's learn more about them कि आईए इसके बारे में और ज़्यादा पढ़ते हैं फिर है terrestrial और land animals Terrestrial क्या होते हैं जो धर्ती पे रहते हैं animals Land animals बोलते हैं उनको Animals that live on land जो धर्ती पे, भूमी पे रहते हैं उनको क्या बोलते हैं? Terrestrial animals They walk or run on the land वो चर भी सकते हैं, भाग भी सकते हैं धर्ती पे Most land animals have four legs and a tail ज़्यादा तर जो land animals होते हैं उनकी चार टांगे होती हैं और एक tail होती हैं, पूंच होती है Land animals may be big as well as small जो land animals होते हैं, जो धर्ती पे रहने वाले animals होते हैं वो बड़े भी हो सकते हैं, छोटे भी हो सकते हैं आगे देखो, देखो ये हैं आपके terrestrial animals Fox है, जबरा है, फिर हीरन है, जिराफ है, एलिफेंट है ये सब क्या है? terrestrial या land animals फिर हैं आपका wild animals Wild animals कौन से होते हैं? जंगली जानवर Animals that live in jungle, जो जंगल में रहते हैं, उनको क्या बोलती हैं? wild animals, loin, cheetah, tiger और ferocious animals जो शेर है, cheetah है, tiger है, ये क्या है? ferocious animal है, cruel animals है, ठीक है? डराउन है याने की, जैबरा, एलिफेंट, जिराफ, टियर, एटसेटरा और gentle animal, जो जैबरा है, हाथी है, जिराफ है, ये कौन से animal है? gentle याने की, शांस अभाओ के animals हैं Some animals live on trees like monkey, ape, squirrel कुछ animals ऐसे होते हैं, जो trees पे रहते हैं, जैसे बंदर हो गया, ठीक है? गिलारी हो गई, उनको क्या बोलते हैं? herborial animals, क्या बोलेंके उनको? herborial animals, जो पेड़ों पे रहते हैं monkeys have long tails, which they use for grasping things जो बंदर होते हैं, उनके पास क्या होती है? एक लंबी पूछ होती है, जिससे वो चीजों को पकड़ सकते हैं फिर है, domestic animals, domestic animals किसे बोलते हैं, जो पालतु जानवर होते हैं जो हम अपने घरों में पालते हैं, उन्हें क्या कहते हैं? domestic animals Some animals are used by man and captain farms कुछ animals ऐसे होते हैं, जो मानव के द्वारा रखे जाते हैं उनके लिए कोई जगे होती है, fix, उसे बोलते हैं, farm They are called domestic animals, उनको क्या कहते हैं? पालतु जानवर Man provides them food and shelter जो man है, जो उन्हें रखते हैं, उन्हें क्या प्रोगाइड करते हैं, क्या देते हैं? Food देते हैं, बोजन देते हैं, उन्हें रहने की जगे देते हैं Dog, horse, camel, cow, etc. are some domestic animals कुटा है, घोडा है, उंठ है, गाय है, यह सब क्या है? domestic animals है When domestic animals are sick, जब भी पालतु जानवर बिमार होते हैं, they are treated by a doctor उन्हें का इलाज कौन करता है? Doctor करता है The doctor who cures sick animals is called a veterinary doctor जो doctor, जो बिमार जानवरों को उनकी care करता है, उनकी देखबाल करता है उसको क्या बोलते हैं? Veterinary doctor कि जो पश्वो का जानवर होता है, पश्वो का doctor होता है न, उसको बोलते है veterinary doctor क्या बोलते हैं? Veterinary doctor यह सब क्या हैं? आपके domestic animals हैं देखो जैसे बफैलो हैं, गाय है, बकरी है, गोडा है, यह सब क्या है? domestic animals है आगे देखो other land animals कुछ और जमीन पर रहने वाले जानवर some land animals like rabbit, snake and worms dig big holes to live in कुछ land animals जैसे खरगोश हैं, साप हैं, वोम हो गई यह सब क्या करती हैं? छेद बनाती हैं और उसमें रहती हैं अब हम करेंगे अपनी worksheet हमारी worksheet number 44 है सबजेक्ट है आपका EBS class 3rd के लिए है day है Thursday question number 1 देखो word meanings है animal को हिंदी में क्या बोलते हैं? जानवर kingdom राज्य Jew चिडियागर terrestrial भूमी पर रहने वाले wild जंगली ferrocious ferrocious क्या होता है? crew arboreal पेड पर रहने वाला grasping फकडने में जो सक्षम होता है न उसे बोलते grasping domestic पालतू shelter शेरण veterinary पचूची कित्सा halls bill amphibian रेंगने वाला amphibians वो होते हैं जो रेंगने वाले जैनवर होते हैं snake होता है वो amphibian है proper dial है वो भी amphibian है extinct extinct क्या होता है? loop आपके जो animals होते हैं वो कितने तरह के होते हैं कितने तरह के होते हैं पांच तरह के होते हैं सबसे पहले कौन सा आता है terrestrial animals arboreal animals aerial animals amphibian animals past type के बताएं मैंने I repeat again terrestrial animals arboreal animals aquatic animals aerial animals amphibian animals ठीके, तो सबसे पहले मैं आपको terrestrial animals बतात हूँ अब भी मैंने पढ़ाया है है, terrestrial animals वो animals होते हैं, जो land पर रहते हैं कौणसी animals जो land पर रहते हैं जैसे giraffe, elephant next देंखो, erboreal animals erboreal animals वो होते हैं, जो पेडों पर रहते हैं किस पर रहते हैं? पेडों पर Arial Animals वो होते हैं, जो हवा में उड़ते हैं, ओके, जो कहां उड़ते हैं हवा में, पैरट है, स्पैरो है, पीजन है, फिर है Aquatic Animals जो पानी में रहते हैं, फिश, डॉल्फिन, सीहोर्स, ओक्टोपस, Amphibians, रेंगने वाले जानवरों को क्या कहते हैं, Amphibians, Snake है, Crocodile है, Turtle है, Okay, Question No.3, देखो, Food we get from Animals है, जो हमें Animals से Food मिलता है, कौन-कौन से हैं, जिसे Chicken मिलता है, हमें, Butter मिलता है, Curd मिलती है, Eggs मिलती है, Milk मिलता है, Fish मिलती है, यह सब जो Food हैं, हमें कहां से मिलता है, Animals से, Okay Student, आज की Worksheet आपको समझ में आई होगी, Goodbye, Thank You